Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to CampusX. आज के वीडियो में भी हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे। आज का वीडियो थोड़ा अलग है। अभी तक हम सी एन एन पढ़ रहे थे। अब आज के वीडियो में मैं आपको एक बहुत अलग बट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ सिखाने जा रहा हूँ। टॉपिक का नाम है functional API. सो अभी तक हमने जितने भी मॉडल्स बिल्ड किए वो सारे के सारे Sequential API पे बने हुए थे और सब के सब लीनियर topology फॉलो करते थे। For the first time in this video you will learn to create non-linear Neural Networks, ठीक है। तो हम multi input Neural Networks, multi output Neural Networks, ये सब कुछ बनाना सीखेंगे, ठीक है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है और बेस्ट पार्ट ये है कि आप आगे जो कॉम्प्लेक्स मॉडल्स बनाओगे उसमें आज का टॉपिक बहुत हेल्प करने वाला है। सो ध्यान से एंड तक देखना, ठीक है। Let's start the video. So इस कोर्स में अभी तक हमने जितने भी न्यूरल नेटवर्क्स बनाए, भले ही ए एन एन बनाया या फिर सी एन एन बनाया, एक चीज़ उनमें कॉमन थी कि हमने उन न्यूरल नेटवर्क्स को बनाने के लिए Sequential मॉडल्स यूज़ किए, केरास का Sequential Model. अब एक चीज़ शायद आपको ऑलरेडी पता होगी Sequential Model के बारे में कि Sequential Model कुछ अजम्पशंस लेके बनता है। पहला अजम्पशन ये होता है कि आपके पास एग्जैक्टली एक इनपुट है और आप आउटपुट में भी एग्जैक्टली एक ही चीज़ आउटपुट करोगे, एंड जो सारे layers हैं वो लीनियर हैं, एक दूसरे के साथ लीनियरली अटैच्ड हैं। इसका बेसिकली मतलब ये हुआ कि there is one input, then there are series of layers and then there is one output, ठीक है। तो अभी तक हमने जितने भी न्यूरल नेटवर्क्स बनाए इस कोर्स में वो ये topology फॉलो करते हैं कि there is a linear topology, एक के बाद एक ही लेयर आ रहे हैं, नॉन लीनियरिटी नहीं है। बट ऐसा हमेशा ट्रू नहीं रहेगा। गोइंग फॉरवर्ड अब आप इस कोर्स में बहुत डीप जा रहे हो और अब आपको कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स के ऊपर काम करना पड़ेगा जहाँ पर ये लीनियर topology ठीक से काम नहीं करेगी, और वहीं पर आता है functional Model. मैं आपको एक दो सिनेरियोज दिखाता हूँ जहाँ पर ऐसा हो सकता है कि आप लीनियर topology में न्यूरल नेटवर्क डिज़ाइन ना कर पाओ। Let me give you two examples. Let's say example number one है कि हमारे पास लोगों के फेसेस का इमेज, ठीक है, we have image data set of human faces, ठीक है। मान लो हमारे पास 25,000 फोटोज़ हैं जहाँ पे हर फोटो के अंदर एक ह्यूमन का फोटो है, और हमारा को, हमारे को प्रिडिक्शन ये करना है कि हमें उसके ऊपर एक न्यूरल नेटवर्क को ट्रेन करके दो चीज़ें बतानी है। पहला कि वो जो ह्यूमन उस फोटो के अंदर है उसका एज क्या है, और दूसरा हमें ये बताना है कि उसका इमोशन क्या दिखाई दे रहा है, इज़ ही हैप्पी और सैड और एंग्री। इस तरीके से हमें क्लासिफिकेशन करना है। Now if you think about this neural network you would totally understand कि ये एक सिंपल लीनियर topology से नहीं बन सकता। या तो आप ऐसा करोगे कि आप दो सेपरेट न्यूरल नेटवर्क्स को ट्रेन करोगे, एक का काम होगा एज को प्रिडिक्ट करना और दूसरे का काम होगा इमोशन को क्लासीफाई करना। बट ये उतना अच्छा अप्रोच नहीं है। अब बेटर अप्रोच वुड बी कि आप अपने इनपुट को लो, उसको एक सी एन एन के अंदर पास करो और फिर वहाँ से दो अलग फुली कनेक्टेड layers बनाओ, इस तरीके से ब्रांचिंग करो। इसमें जो आपका पहला ब्रांच होगा वो एज का प्रिडिक्शन करेगा, सो बेसिकली ये रिग्रेशन प्रॉब्लम हो गई। और जो सेकंड ब्रांच है वो इमोशन को क्लासीफाई करेगा, मतलब ये हो गया आपका क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम। तो this is one, one example जहाँ पे Sequential API फेल कर जाएगी और आप ये न्यूरल नेटवर्क नहीं बना पाओगे। मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि मान लो आप एक ई कॉमर्स स्टार्टअप में काम कर रहे हो और आपसे पूछा जा रहा है कि आपको इनपुट में तीन चीज़ें मिलेंगी। पहला, एक प्रोडक्ट का मेटा डेटा। मेटा डेटा मतलब कुछ भी डेटा हो सकता है कि प्रोडक्ट का कलर क्या है, साइज़ क्या है, इस तरह का आपको कुछ न्यूमेरिकल डेटा मिलेगा, टेबुलर डेटा, ठीक है। सेकंड, आपको उस प्रोडक्ट का एक बड़ा सा डिस्क्रिप्शन मिलेगा, टेक्सचुअल डिस्क्रिप्शन होता है ना वेबसाइट्स पे वैसा। और थर्ड, आपको प्रोडक्ट का एक इमेज मिलेगा। और आपको इन तीनों चीज़ों को देख करके प्रिडिक्ट करना है कि उस प्रोडक्ट का प्राइस कितना होना चाहिए। अब अगेन यहाँ पर तीन इनपुट्स हैं आपके पास, तीन अलग टाइप के इनपुट्स हैं। One is tabular data, second is textual data and the third one is image data. और आपको आउटपुट सिर्फ एक मिल रहा है। तो यहाँ पर भी आप क्या कर सकते हो, एक नाइव अप्रोच ये हो सकता है कि आप तीन अलग न्यूरल नेटवर्क्स को ट्रेन करो और तीनों से आप प्राइस प्रेडिक्शन करो और फिर तीनों के प्राइस का आप एवरेज निकाल दो। This could be a naive approach, but a much better refined approach would be कि अगर आप एक नॉन लीनियर न्यूरल नेटवर्क बनाओ जहाँ पे आपका टेबुलर डेटा जा कर के मिलेगा एक फुली कनेक्टेड लेयर को, आपका टेक्सचुअल डेटा जा कर के मिलेगा एक आर एन एन को, बिकॉज टेक्सचुअल डेटा के ऊपर आर एन एन का परफॉर्मेंस सबसे अच्छा होता है, और आपका इमेज वाला डेटा जा कर के मिलेगा एक सी एन एन को। और इन तीनों से जो फीचर्स एक्सट्रैक्ट हो रहे हैं आप उनको कॉन्कैटिनेट कराओगे, जोड़ोगे, और फिर आप यहाँ पे प्रिडिक्शन में you will predict the price of the product. Again a non linear topology जो आप Sequential API से नहीं बना सकते। तो इसी तरह के नॉन लीनियर टोपोलॉजीज को बनाने के लिए there is a separate class in Keras by the name of functional API, जो हम इस वीडियो में सीखेंगे। एंड ट्रस्ट मी, एक बार आप इस API के साथ काम करना सीख जाओ, then your imagination is the limit. आप किसी भी तरह का न्यूरल नेटवर्क topology क्रिएट कर सकते हो, multiple input, multiple output, shared layers, कुछ भी आप बना सकते हो, ठीक है। तो गोइंग फॉरवर्ड अब इस वीडियो में मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स के ऊपर काम करके दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको एक बहुत simple, uh, non linear neural network बना के दिखाऊंगा यूजिंग functional API. उसके बाद मैं आपको थोड़े कॉम्प्लेक्स आर्किटेक्चर्स बना के दिखाऊंगा। सो, एक बहुत ही छोटे और सिंपल एग्जाम्पल से हम लोग स्टार्ट करते हैं फंक्शनल मॉडल्स को समझना। अ, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हम एक छोटी सी प्रॉब्लम के ऊपर काम कर रहे हैं जहाँ पर हमें, अ, एक डेटा सेट मिला हुआ है। This is the data set. इसमें देर आर थ्री कॉलम्स। पहला कॉलम है yearly salary, second is height and third is marital status. और इन तीनों को देख करके हमें प्रिडिक्ट करनी है दो चीज़ें। फर्स्ट हमें प्रिडिक्ट करना है उस बंदे का एज कितना है, और दूसरा हमें प्रिडिक्ट करना है कि वो कौन से स्टेट का है, अ, या कौन सी सिटी का है। लेट्स से हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, दिल्ली एंड मुंबई, ठीक है। तो अब हम कैसे एक न्यूरल नेटवर्क बना सकते हैं जो इस पूरे प्रॉब्लम स्टेटमेंट को मैप करेगा। सो हम एक छोटा सा न्यूरल नेटवर्क बनाएंगे, अ, जो नॉन लीनियर होगा। अ, आप सबसे पहले यहाँ पे इनपुट दोगे, then there will be a dense layer of let's say 128 neurons, then we will have 120, uh, let's say 64 neurons का एक और डेंस लेयर होगा। उसके बाद यहाँ पर आउटपुट आएगा एज का और यहाँ पे आउटपुट आएगा, अ, प्लेस का, ठीक है। हमें ये न्यूरल नेटवर्क फॉर्म करना है अभी यूजिंग Keras functional API, ठीक है। ये मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ।
तो चलो guys, let's design the neural network. सबसे पहले आपको functional API को इंपोर्ट करना पड़ेगा। उसके लिए आप लिखते हो from Keras dot models import model class, ठीक है।
और अब आप क्या करते हो कि आप ये जो मॉडल क्लास आपने इंपोर्ट किया है उसका एक ऑब्जेक्ट बनाते हो। Let's call that object model, ठीक है। अब जब आप ये ऑब्जेक्ट बनाते हो ना, तो आप दो चीजें यहाँ पे बताते हो कि आपके न्यूरल नेटवर्क का कौन सा लेयर इनपुट लेयर है और कौन सा लेयर आउटपुट लेयर है। And mind you, multiple input layers भी हो सकते हैं, मल्टीपल आउटपुट layers भी हो सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ inputs is equal to something, जो हम आगे डिसाइड करेंगे, और outputs is equal to something, ये भी हम आगे डिसाइड करेंगे, ठीक है। फिलहाल मैं इस कोड को रन नहीं कर रहा हूँ, अदरवाइज एरर आएगा। अब हम क्या करते हैं, एक एक करके वो आर्किटेक्चर बिल्ड करते हैं जो हमने अभी डिस्कस किया था। तो सबसे पहले मैं लिख रहा हूँ from Keras dot layers import, uh, all the layers, ठीक है। और अब यहाँ से मेन चीज स्टार्ट होती है। सो, हमारे पास जो इनपुट है वो एक टेबुलर डेटा है जिसमें तीन कॉलम्स का इनपुट है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले एक इनपुट लेयर बनाएँगे और उस इनपुट लेयर में आपको बस बताना होगा कि जो इनपुट आपके न्यूरल नेटवर्क को मिलेगा उसका शेप क्या है। सो, हमारे इनपुट का शेप है three, because there are three columns, ठीक है। और थोड़ी देर के लिए हम क्या करते हैं, इस लेयर को एक वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं, लेट्स कॉल इट एक्स, ठीक है। अब हम आगे के layers बनाएँगे। तो जैसा मैंने आपको बोला था कि पहले दो डेंस layers होंगे, तो let's create the first dense layer जिसमें 128 नोड्स हैं और इसका एक्टिवेशन फंक्शन हम लोग मान लेते हैं कि रेल्यू है, ठीक है। अब एक चीज यहाँ पर अलग क्या है कि आपको सबसे पहले तो हर लेयर को एक नाम देना पड़ता है। जैसे मैंने इसको एक नाम दे दिया हिडन वन। अब आपको ये भी बताना पड़ेगा कि ये हिडन वन किससे कनेक्टेड है, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो कि हिडन वन को इनपुट कहाँ से मिल रहा है। तो hidden one will be connected to this input layer, that is why you would write this X. इस पूरी लाइन का मतलब ये हुआ कि ये जो लेयर है हिडन वन, इसको इनपुट यहां से मिल रहा है, ठीक है। अब देखो मैं एक और डेंस लेयर बना रहा हूं जिसमें देर आर 64 न्यूरॉन्स और एक्टिवेशन इसका भी रेल्यू है, और थोड़ी देर के लिए मैं इसका नाम रख रहा हूं हिडन टू, और ये जो हिडन टू है अब ये कनेक्टेड है हिडन वन से। आई होप आपको ये पूरा स्ट्रक्चर समझ में आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हम ब्रांचिंग करेंगे, ठीक है। पहला जो ब्रांच होगा उसमें हम एज का प्रिडिक्शन करेंगे और जो दूसरा ब्रांच होगा उसमें हम प्लेस का प्रिडिक्शन करेंगे। तो ध्यान से देखना हम क्या कर रहे हैं, हम फिर से एक डेंस लेयर बना रहे हैं और इस डेंस लेयर में there will be one neuron और उसका एक्टिवेशन होगा लीनियर।
बिकॉज हम रिग्रेशन प्रॉब्लम के ऊपर काम कर रहे हैं, ठीक है। और इसका हम लोग नाम दे देते हैं आउटपुट वन, बिकॉज ये हमारा पहला आउटपुट है। और ये किससे कनेक्टेड है? ये कनेक्टेड है हिडन वन से, ठीक है। सिमिलरली मैं एक और डेंस लेयर बना रहा हूं जिसमें again there will be one neuron और इसका जो एक्टिवेशन होगा वो हो जाएगा सिग्मॉइड, बिकॉज हम प्लेस का प्रिडिक्शन कर रहे हैं, दिल्ली या मुंबई, ठीक है, क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम है। और इसको हम बुलाएंगे आउटपुट टू, और ये भी किससे कनेक्टेड है? ये भी कनेक्टेड है हिडन, आई एम सॉरी मैंने लास्ट में यहाँ पे हिडन वन क्यों लिख दिया, हिडन टू होना चाहिए, ठीक है, यहाँ भी होगा हिडन टू। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ रहा है। और यही है हमारे मॉडल का आर्किटेक्चर। एक बार अगर मैं आपको चाहूँ तो दिखा सकता हूँ कि मॉडल की समरी क्या है। हाँ, model is not defined. <laughs> Model में यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि आपका इनपुट इज एक्स और आपका आउटपुट जो है वो एक्चुअली इज अ लिस्ट, क्योंकि इसमें मल्टीपल आउटपुट्स हैं, वो है आउटपुट वन एंड आउटपुट टू, ठीक है। सारे सेल्स को एक बार फिर से रन कर देते हैं और ये रही हमारे मॉडल की summary. So you can see this is the summary. अब हम लोग क्या करेंगे, एक छोटा सा केरास का यूटिलिटी है, हम उसको यूज करेंगे टू एक्चुअली विजुअलाइज कि हमने क्या बनाया है, ठीक है। सो केरास में एक यूटिलिटी है, आप लिखोगे from Keras dot utils import plot underscore model, ठीक है। ये एक छोटी सी यूटिलिटी है जिसको यूज करके आप किसी भी मॉडल का आर्किटेक्चर काइंड ऑफ, uh, विजुअलाइज कर सकते हो। तो इस फंक्शन को मैं कॉल कर रहा हूँ और इसमें मैं बस अपना मॉडल को पास कर रहा हूँ and this will show me the architecture of the model and you can see this is the architecture. हमें इनपुट मिल रहा है, इनपुट को हम पहले डेंस लेयर में भेज रहे हैं, फिर दूसरे डेंस लेयर में भेज रहे हैं और दूसरे डेंस लेयर से देयर इज ब्रांचिंग, और ब्रांचिंग में हम पहले ब्रांच में एज का प्रिडिक्शन करेंगे और दूसरे वाले में हम प्लेस का प्रिडिक्शन करेंगे। आप चाहो तो शेप्स भी देख सकते हो, there is a hidden parameter called show shapes, और शो शेप्स को अगर आप ट्रू कर दो तो you should get something like this, ठीक है। यहाँ पर you can see this is the output, ठीक है। तो आई होप आपको एक बहुत बेसिक लेवल पे functional API को कैसे यूज करना है वो समझ में आ गया। अब मैं आपको थोड़े से Complex Examples दिखाता हूँ। So let's do a slightly more difficult architecture.
ये एग्जांपल है जहाँ पर हमारे पास मल्टीपल इनपुट्स हैं बट एक आउटपुट है, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है ये कॉन्कैटिनेशन, ठीक है। सो हो क्या रहा है कि हम दो अलग-अलग न्यूरल नेटवर्क से फीचर एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं और उनको कॉन्कैटिनेट कर रहे हैं, ठीक है। और फिर कॉन्कैटिनेट करने के बाद हम उसको आगे भेज रहे हैं और आउटपुट निकाल रहे हैं, ठीक है। तो अगेन कुछ बहुत खास नहीं है, अगर आपने मेन चीज़ समझ ली तो फिर आगे का डील बहुत ईजी है। यहाँ पे हमने सारे इंपोर्ट्स लिए हैं, यहाँ पे हमने दो इनपुट्स अपने डिक्लेयर किए हैं। इनपुट ए जिसका शेप है थर्टी टू, यहाँ पर आप देख सकते हो, थर्टी टू है इनपुट वन का और सेकंड वाले का वन ट्वेंटी एट, ये दो अलग इनपुट्स हैं, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, पहले मैं ये वाला बना रहा हूँ, या फिर पहले बोल सकते हो ये वाला बना रहा हूँ और फिर मैं ये वाला बना रहा हूँ, ओके। तो इस वाले में यू कैन सी पहला ब्रांच बन रहा है। सो मैंने एक डेंस लिया जो कि इनपुट ए से कनेक्टेड है, इसको मैंने एक्स बुलाया और फिर मैंने एक और डेंस लिया जिसमें चार न्यूरॉन्स हैं और वो अब एक्स से कनेक्टेड है, ठीक है, और इसको मैंने एक्स वन बुला लिया। अब सेकंड वाली ब्रांच में बिल्कुल सेम चीज़ है, इनपुट बी से कनेक्टेड है वाई, वाई कनेक्टेड है फिर वाई वन से और वाई वन कनेक्टेड है वाई टू से, ठीक है। ये दोनों ब्रांचेस मेरे बन गए, ये तीन वाले और ये दो वाला ब्रांच मेरा बन गया। अब यहाँ पर एक चीज़ होती है कॉन्कैटिनेट, मैं कॉन्कैटिनेट कर रहा हूँ एक्स वन को which is the last one of this branch and Y two को which is the last one of this branch, और जो कॉन्कैटिनेट होके लेयर बन रहा है इसको मैं बुला रहा हूँ कंबाइंड, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, कंबाइंड से ये दो डेंस layers जोड़ने हैं। तो ये रहा पहला डेंस जो कंबाइंड से जुड़ा हुआ है, I will call it Z, ठीक है, और फिर Z कनेक्टेड है जेड वन से, ओके। सो ये रहा। और लास्टली मैंने अपना मॉडल फॉर्म किया। इस बार इनपुट्स में मैंने इनपुट ए और इनपुट बी दिया विच इज बेसिकली ये दोनों, और आउटपुट में जेड वन दिया which is basically this guy combined, ठीक है। और लास्ट में बस मैंने मॉडल को प्लॉट किया, दिस इज द आउटपुट, ठीक है। शेप्स भी आप प्लॉट कर सकते हो but you get the idea, ठीक है। अब एक स्लाइटली डिफिकल्ट एग्जांपल लेते हैं।
अब हम लोग एक थोड़ा प्रॉपर एग्जाम्पल देखेंगे जहाँ पर आप फंक्शनल एपीआई यूज़ करोगे। सो, मैंने थोड़ी देर पहले आपको एक एग्जाम्पल दिया एज एंड इमोशन प्रेडिक्शन करने का। सो, कैगल पे एक डेटा सेट है, बहुत सिमिलर है, जहाँ पे लोगों के फेसेस का इमेजेस है और इस तरह के अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड इमेजेस हैं और आपको दो चीज़ें प्रिडिक्ट करनी है, first age of the person and second gender of the person. तो ये प्रॉब्लम हम लोग करेंगे। कोड मैंने पहले से लिख रखा है, सो मैं आपको पहले से बता देता हूँ कि क्या स्ट्रैटेजी मैं यूज़ करने वाला हूँ। So clearly this is a problem जहाँ पर देर आर मल्टीपल outputs, ठीक है। तो what we will do is we will use transfer learning जो हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था।
We will use V G G sixteen model, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, वी जी जी सिक्सटीन का जो कॉन्वोल्यूशनल बेस है उसको यूज़ करेंगे। वी जी जी सिक्सटीन का जो कॉन्वोल्यूशन बेस है उसको हम यूज़ करेंगे और उससे फीचर्स एक्सट्रैक्ट करेंगे और फीचर्स एक्सट्रैक्ट करके हम उसको फ्लैटन लेयर में डालेंगे और फ्लैटन लेयर से हम ब्रांचिंग करेंगे, दो डिफरेंट फुली कनेक्टेड layers बनाएंगे। This one will be for age and this one will be for gender, ठीक है। और इस बार नॉट ओनली मैं आपको ये आर्किटेक्चर बना के दिखाऊंगा, बल्कि मैं आपको पूरा एंड टू एंड कोड करके दिखाऊंगा कि how do you actually run this model, so that आपको थोड़ा और आइडिया मिले, ठीक है। Let's go.
So this is the code जिसकी मैं बात कर रहा था। uh, ये कोड मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। uh, पहले मैं आपको एक बार डेटा सेट दिखाता हूँ। This is the data set. इस डेटा सेट का नाम है यूटीके फेस, ठीक है। लोगों के फेसेस का इमे-, इमेज है और इस इमेज को देखकर हमें दो चीज़ें बतानी है। पहला एज क्या है पर्सन का, दूसरा जेंडर क्या है। ऑल्सो यहाँ पे फाइल के नेम में ये इन्फॉर्मेशन छुपा हुआ है कि वो पर्सन मेल है या फीमेल है और उसका एज कितना है। सो यू कैन सी जो फर्स्ट नंबर है ये एज बता रहा है, उसके बाद जो सेकंड नंबर है वो जेंडर बता रहा है। जीरो का मतलब मेल है, वन का मतलब फीमेल है, ठीक है। तो थोड़ा सा ट्रिकी है ये डेटाबेस। तो शुरू में मैंने बस यही किया है, ये पहले तीन लाइंस में मैंने कैगल से डेटा को इंपोर्ट किया है गूगल कोलैब में, और उसके बाद यहाँ पे जो मैंने कोड लिखा है ना, ये सारा कोड जस्ट एक चीज़ अचीव करने के लिए है कि मैं एक इस तरह का डेटा फ्रेम बनाना चाहता हूँ जिसमें तीन कॉलम्स हैं। लास्ट कॉलम में फाइल का नाम है, जो फाइल का नाम यहाँ पे आपको दिख रहा है, और उसका age which is basically first number, और उसका gender which is the second number. ये मैंने एक्सट्रैक्ट कर लिया सो दैट मेरे पास कन्वीनियंस रहे कभी भी उस फाइल को यूज कर पाने का अलॉन्ग विद द लेबल्स, ठीक है। इसके बाद मैंने क्या किया है, ट्रेन और टेस्ट में डिवाइड कर दिया पूरे डेटा को, आ, और उसके बाद मैंने डेटा ऑगमेंटेशन अप्लाई किया है। You can see these are the transformations that I have opted for. उसके बाद ये ट्रेन जनरेटर और टेस्ट जनरेटर बनाया है, ये सब आप ऑलरेडी जानते हो। यहाँ पर एक दो चीज़ें इंटरेस्टिंग है, आप नोटिस कर सकते हो कि जब आप वाई का इंफॉर्मेशन दे रहे हो तो आप एक्चुअली एक लिस्ट पास करके दोनों एज और जेंडर कॉलम्स को आउटपुट बता रहे हो, बिकॉज आपके पास इस केस में there are two output columns, ठीक है। Also the class mode is multi output, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। गोइंग फॉरवर्ड यहाँ पे मैंने क्या किया, वी जी जी सिक्सटीन को इम्पोर्ट किया है, इंक्लूड टॉप को फॉल्स कर दिया है क्योंकि मुझे सिर्फ कॉन्वोल्यूशनल बेस चाहिए था। मैंने ट्रेनेबल फॉल्स कर दिया है बिकॉज मैं ट्रांसफर लर्निंग यूज करने वाला हूँ। अब यहाँ से मेन चीज स्टार्ट होती है। आ, मैंने फंक्शनल मॉडल को इम्पोर्ट मारा है और what I am doing is.
कि मैं सबसे पहले VGG net layers minus one जो आखिरी लेयर है उसके आउटपुट को निकाल करके आउटपुट में डाल रहा हूँ, और उसके बाद फ्लैटन बना रहा हूँ जो आउटपुट से कनेक्टेड है। उसके बाद डेंस वन भी फ्लैटन से कनेक्टेड है, डेंस टू भी फ्लैटन से कनेक्टेड है, डेंस थ्री डेंस वन से कनेक्टेड है, डेंस फोर डेंस टू से कनेक्टेड है, और लास्ट में आउटपुट वन डेंस थ्री से कनेक्टेड है, आउटपुट टू डेंस फोर से कनेक्टेड है। ठीक है, एक चीज यहाँ पे ध्यान देना है कि आप अपने आउटपुट layers को फॉर दैट मैटर किसी भी लेयर को नेम प्रोवाइड कर सकते हो। तो मैंने बता दिया आउटपुट वन इज एज वाला आउटपुट, आउटपुट टू इज जेंडर वाला आउटपुट, और यहाँ पर अब मैंने अपना मॉडल फॉर्म किया है। इनपुट में मैंने बता दिया वीजीजी नेट का जो इनपुट है वही मेरा इनपुट है, और outputs में there are two outputs, output one and output two. ठीक है, ये रही मेरे मॉडल की समरी। काफी बड़ी सी समरी है बिकॉज इसमें वीजीजी नेट का कॉन्वोल्यूशन बेस है, यहाँ से हमने अपना मॉडल बनाया है। ठीक है, यू कैन सी यहाँ पे मैंने मॉडल का नाम एज रख दिया, लेयर का नाम एज रख दिया। ठीक है, और ये रहा सबसे इंपॉर्टेंट हमारे मॉडल का आर्किटेक्चर। तो ये शुरू वाले जो layers हैं ये सब के सब वीजीजी के कॉन्वोल्यूशनल बेस से आ रहे हैं टिल दिस पॉइंट। यहां पर फ्लैटन हो रही है चीजें और फिर दो फुली कनेक्टेड layers बन रहे हैं। This is the first one जो एज को प्रिडिक्ट करेगा and this is the second one जो जेंडर को प्रिडिक्ट करेगा। ठीक है, ये हमारा पूरा आर्किटेक्चर रहा। और फिर आप मॉडल को कंपाइल करते हो। मॉडल को कंपाइल करते टाइम आपको ऑप्टिमाइजर बताना है। Loss, there are two losses, तो आप दोनों लॉस बताते हो कि एज वाला जो आउटपुट है उसमें हमारा लॉस मेट्रिक होगा मीन एब्सोल्यूट एरर, और जेंडर वाले में बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी। आपने एक डिक्शनरी पास कर दिया। सेम फॉर मैट्रिक्स, एज में एमएई है, जेंडर में एक्यूरेसी है। ठीक है, there is also an option loss weights optimize करने का। सो मैं बोल रहा हूँ कि एज को कम वैल्यू देना, जेंडर को ज्यादा वैल्यू देना, ऐसा होता है कभी-कभी, इट डिपेंड्स। अभी फिलहाल इस चीज को आप इग्नोर भी कर सकते हो, ये केस टू केस बेसिस पे आपको करना होता है। ठीक है, एंड लास्ट में बस आपको सेम चीज मॉडल डॉट फिट को कॉल करना है और बाकी का सब कुछ बिल्कुल सेम है। So that is how you train end to end a functional model. ठीक है, तो ये पूरी चीज मुझे आपको दिखानी थी। अ, आप लोग एक बार इसको चला के देखना, आपको आउटपुट वगैरह भी मिलेगा। अ, मेरा प्लान है इस टॉपिक के ऊपर मैं बाद में एक प्रोजेक्ट वीडियो बनाऊंगा। ठीक है, but I hope you get the idea.
Lastly guys, मैं आपके साथ एक ब्लॉग पोस्ट शेयर करना चाहूँगा। अ, ये Machine Learning Mastery का ब्लॉग पोस्ट है। बहुत ही अच्छे से इन्होंने कुछ बहुत अच्छे अच्छे टाइप के आर्किटेक्चर्स कैसे बनाए जाते हैं functional API को यूज़ करके, वो इस ब्लॉग में बताए हुए हैं। ठीक है, तो काफ़ी कुछ मैंने कवर कर दिया है, बट अगर आपको कुछ और एडिशनल चीज़ें पढ़नी है तो आप ये ब्लॉग रेफर कर सकते हो। आ, इसका जैसे ये एक एपीआई, आ, ये एक आर्किटेक्चर है, ये कैसे बन रहा है, ऑल्दो
सिमिलर चीज़ हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली। uh, ये आप ट्राई आउट कर सकते हो। So there are different things जो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। I would recommend आप एक बार ये ब्लॉग पढ़ो और आइडिया गेन करो।
So that was the video guys, I hope आपको इंटरेस्टिंग लगा, बिकॉज uh, मैंने जब पहली बार functional API पढ़ा था तो I felt so powerful, because मुझे लगा कि यार अब तो मैं किसी भी टाइप का न्यूरल नेटवर्क बना सकता हूँ। तो अब आपको क्या करना है कि कुछ कॉम्प्लेक्स न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर्स आप ट्राई आउट करो जो आपने सीखा है आज के वीडियो के बेसिस पे, और वीडियो को लाइक कर दो, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।